फ़ायदा ही नहीं है, ऐसे भी वो बाहर होने वाले हैं। इसलिए हम लोगों ने सोचा कि सरकार न्याय कैसे देगी हम लोगों को, इसलिए हम लोगों ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और सरकार के खिलाफ जो है हम लोग है ना न्यायालय में गुहार लगाए हैं।
ये सरासर बिहार बोर्ड जो परीक्षा समिति है, इसकी पूरी लापरवाही दिखती है। क्या जल्दीबाजी थी कि बुलेट ट्रेन से भी ज़्यादा, वंदे एक्सप्रेस से भी ज़्यादा ये एग्ज़ाम ले रही है। क्या पता ये शिक्षा मंत्री का कोई एक्शन मोड ही नहीं है। अगर बच्चा जाते तो उनका निवारण नहीं करते हैं। ये तो दुर्भाग्य है ऐसे बिहार का शिक्षा मंत्री को। और उनके साथ बिहार बोर्ड परीक्षा समिति ने फोर ट्वेंटी का काम किया है। उनको परीक्षा से वंचित कर कर उनको जलसाजी करके हार्ड कॉपी bseb बोर्ड ने जो जारी
मिलेगा?
जी मिलेगा क्योंकि जो है सो छात्र लोगों का कोई गलती नहीं है। जो है सो स्टेट वेबसाइट की तरफ़ से सारा सारी गलती है। ये भी कहा गया कि जो है सो
हज़ारों लगभग लगभग पचास हज़ार स्टूडेंट ऐसे थे जो पर डे हज़ारों की संख्या में आकर मोहर लगवाते थे और मोहर लगवाने के बाद बेचारे संतुष्ट हो जाते थे।
हम्म। इस वक्त हमारी मौजूदगी पटना हाई कोर्ट में है और पटना हाई कोर्ट में आज एस टी ई टी दो हज़ार तेईस के जो अभ्यर्थी हैं ये लोग आज केस फाइल करने के लिए पहुंचे हुए हैं, आ, जिसको लेकर आज, आज आप जानते भी होंगे कि STET की परीक्षा से शुरू हो चुकी है, लेकिन हमारे साथ जितने भी अभ्यर्थी हैं ये सभी लोगों की परीक्षा छूट गई है। इसके कारण आप जान रहे होंगे अभी तक और नहीं जान रहे होंगे तो अभी जान लीजिएगा। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम रणधीर कुमार हुआ।
आज आप लोगों का परीक्षा था हाई कोर्ट में, क्या कर रहे हैं आप लोग?
परीक्षा था एक्चुअली, परीक्षा देने हम लोग जाएं तो कैसे जाएं, एक्चुअली इतना ज़्यादा गड़बड़ियाँ जो स्टेट <coughs> स्टेट परीक्षा बोर्ड के माध्यम से किया गया है कि बहुत सारे बच्चों लोग का एडमिट कार्ड सही है ही नहीं, उसमें जो मुख्य उनका विषय होना चाहिए तो विषय आया ही नहीं है, अदर विषय आ गया है।
हम्म। हम्म।
साइंस के जगह पर मैथ हो गया, मैथ के जगह पर साइंस हो गया, हिंदी के जगह पर एसएसटी हो गया, एसएसटी के जगह पर कोई अदर सब्जेक्ट हो गया। अब आप बता सकते हैं कि बच्चे जाएंगे तो कैसे जाएंगे, उनको ऐसे भी एग्जामिनेशन में वहाँ पर एंट्री देने नहीं नहीं दिया जा सकता है, तो दिया भी जाएगा तो उनको बाद, बाद में उनको बहुत बड़ी समस्याएं हैं, क्योंकि वो जो सब्जेक्ट से ऑनर्स हैं वो सब्जेक्ट का ना दे करके अदर सब्जेक्ट का दे तो उनको कोई फ़ायदा ही नहीं है, ऐसे भी वो बाहर होने वाले हैं।
हम्म।
इसलिए हम लोगों ने सोचा कि सरकार न्याय कैसे देगी हम लोगों को, इसलिए हम लोगों ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और सरकार के खिलाफ जो है हम लोग है ना न्यायालय में गुहार लगाए हैं। कारण क्या है कि हम लोग को बहुत ज़्यादा हम लोग प्रदर्शन किए हैं bseb बोर्ड के सामने, लेकिन हम लोग को कोई न्याय देना, देने के लिए मिला नहीं। बहुत सारे शिक्षा विभाग के जो भी बड़े अधिकारी थे उन लोगों ने कोई बात सुना ही नहीं है। तो हम लोगों ने सोचा कि चलिए अब हम लोग न्याय दिलाने के लिए पटना हाईकोर्ट का हाईकोर्ट चलते हैं। हम लोग मिश्रा एक हमारे अधिवक्ता थे अवधेश मिश्रा, उनसे मिले और उनसे हम लोगों ने आश्वासन लिया।
अवधेश मिश्रा।
उन लोगों ने बताया कि देखिए आप लोगों को कोई बड़ी बात नहीं है, सरकार आप लोग को न्याय जरूर देगी, आप लोग इस तरह से कार्य कीजिए। हम लोग उनके बातों को मानकर और आज जो है पटना उच्च न्यायालय में आए और bseb स्टेट एग्जामिनेशन के खिलाफ जो है हम लोगों ने यहाँ पर केस फाइल किया।
क्या आप लोग कोर्ट पे भरोसा है?
जी बिल्कुल भरोसा है।
हम्म। न्याय मिलेगा?
जी मिलेगा क्योंकि जो है सो छात्र लोगों का कोई गलती नहीं है।
जो है सो स्टेट वेबसाइट की तरफ़ से सर सारी गलती है। जैसे त्रुटि कर
आज वर्षों से मेहनत कर रहे थे आप लोग, आज आप लोग की परीक्षा थी, परीक्षा छूट गई आप लोग की।
जी, परीक्षा छूट गई।
वर्षों की मेहनत खत्म हो गई।
हाँ ख़त्म हो गई। उसमें जो है सो सब्जेक्ट का इशू है, उसमें बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट है जिसका एडमिट कार्ड जारी हुआ है, लेकिन उसमें फ़ोटो नहीं है, सिग्नेचर नहीं है।
हम्म।
ऐसे भी जो है सो बहुत सारे स्टूडेंट हैं, इसीलिए हम लोग हाई कोर्ट में आए हैं, केस फ़ाइल किए हैं। जो है सो बहुत सारे, बहुत तरह से कोशिश किए हैं, धरना प्रदर्शन किए हैं, जो है सो बड़े अधिकारियों से मिलने का जो है कोशिश किए हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
इतना मेहनत करने के बाद भी पोर्टल को नहीं खोला गया, मतलब क्या लग रहा है आप लोग को?
देखिए, ये सरासर बिहार बोर्ड जो परीक्षा समिति है, इसकी पूरी लापरवाही दिखती है। क्या जल्दीबाजी थी कि बुलेट ट्रेन से भी ज़्यादा, वंदे एक्सप्रेस से भी ज़्यादा ये एग्ज़ाम ले रही है। क्या बताइए, आज भारत के इतिहास में परीक्षा का गाइडलाइन है, उसमें कहा गया है कि 45 दिन में कम से कम आप परीक्षा ले लीजिए, लेकिन इन्होंने तो 18 दिन में ही परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया।
हम्म।
अब बताइए, स्टेट का एग्ज़ाम लगभग 2019 में हुआ, पाँच सालों पर होता है, ये बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ है।
हम्म।
और जहाँ तक करेक्शन का मामला, सब्जेक्ट चेंज का मामला है, इन्होंने सब्जेक्ट चेंज करने का ऑप्शन दिया, लेकिन पोर्टल खुलता ही नहीं था।
हो नहीं पाया।
और हम लग, हम लोग लगातार, पहले तो इन्होंने चौबीस पच्चीस तारीख को किया, जिस दिन हम लोग का बीपीएससी का प्री का एग्ज़ाम था। अब बताइए, बच्चा एग्ज़ाम देगा कि एडिट करने का ये ऑप्शन खोलेगा, उस दिन भी नहीं खुला। तो हम लोगों ने 28 तारीख से लेकर लगातार आज तक लोगों ने मोहर मनवाया बिहार बोर्ड ऑफिस जाकर, और लोगों को बरगलाया गया, बच्चों को मोहर मार कर बरगलाया ताकि ये लोग
हम्म।
बोले कि हाँ आप लोगों का सुधार हो जाएगा, बट जो है सो सुधार नहीं हो पाया।
ये लोग मतलब हंगामा न करें और ये लोग को सब्जेक्ट चेंज ना हो, हो पाना। ये तानाशाह बी एस सी बोर्ड का रवैया है।
मतलब आपको एक लॉलीपॉप दे दिया गया कि जाइए उसमें भुला जाइए, बचपन में चले जाइए अपने।
हाँ, हजारों लगभग लगभग पचास से ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे थे जो पर डे हजारों की संख्या में आकर मोहर लगवाते थे,
ये भी कहा गया कि जो है सो।
हम्म।
और मोहर लगवाने के बाद बेचारे संतुष्ट हो जाते थे कि भाई अब तो इनका ये हो जाएगा करेक्शन, सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा। लेकिन उनका सब्जेक्ट चेंज नहीं किया गया और उनके साथ बिहार बोर्ड परीक्षा समिति ने फोर ट्वेंटी का काम किया है। उनको परीक्षा से वंचित कर कर, उनको जलसाजी करके हार्ड कॉपी bseb बोर्ड ने जो जारी किया, हम लोग के बच्चों के साथ भविष्य से बर्बाद किया है। और हम यह कहना चाहते हैं कि आज हम लोगों ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। बताइए, एक छोटी सी बात है, पेपर मीडिया के माध्यम से एस टी उम्र की छूट के लिए केस करना पड़ता है, नोटिफिकेशन में जारी नहीं करता है कि हाँ भाई स्टेट वाला में कितना बच्चों को एज का रिक्सलेशन मिलना चाहिए, छूट मिलनी चाहिए।
हम्म।
आखिर न्याय न्यायालय के शरण में जाकर उन लोगों को दो तारीख को फॉर्म भरने का ये मिला। तो हम भी न्यायालय में आए हैं, हम लोग ने हाई कोर्ट कर दिया है, न्यायालय पर पूर्ण भरोसा है कि हम लोग को न्याय मिलेगा और हम लोग को करेक्शन ठीक करके Bihar S S C बीपीएससी जो आयोग है, ये B B E C B हाँ उसको एग्ज़ाम कराना होगा।
B S A B
इसके लिए हम
इतना दिन से आप लोग मेहनत कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं आज काफ़ी अंदर से दुख हो रही होगी कोई एग्ज़ाम छूटने से।
बहुत निराशा है। निराशा इतना है कि जब 2019 में कुछ दिनों के लिए परीक्षा देने का मौका छूट गया, उसके बाद अब पाँच साल, पाँच सालों के बाद बच्चों का भविष्य के साथ खिलवाड़ करना, ये सरासर बिहार सरकार और ख़ासकर जो परीक्षा नियंत्रक समिति बी एस ई बोर्ड है, खुद जिम्मेवार है।
हम्म। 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 हम्म।
और हर हाल में यह परीक्षा कैंसिल होगा, नहीं तो हम लोग को न्याय मिलना चाहिए। नहीं नहीं, नहीं मिलेगा तो हम लोग सड़क से लेकर बोर्ड तक हंगामा करने का काम करेंगे।
अगर परीक्षा कैंसिल नहीं हो तो फिर क्या करेंगे आगे आप लोग?
अगला कदम तो देखिए, आप तो न्यायालय के शरण में है, न्यायालय का क्या निर्देश होता है उसके बाद अगला स्टेट हम लोग लेंगे, उसी के आधार पर हम आगे की कार्रवाई करेंगे।
हम लोग अपेयरिंग वाले स्टूडेंट को भी जो है सो मौका देने का भी मांग किए हैं।
क्या कहिएगा?
जो है सो उसमें भी जो है सो मौका दिया जाए, जो वंचित रह गए अपेयरिंग वाले स्टूडेंट को मौका नहीं दिया गया फॉर्म भरने के लिए, उसके लिए भी जो है सो मांग किए हैं और इसके लिए भी जो है सो हाई कोर्ट में जो है सो इस विरुद्ध भी जो है सो केस फ़ाइल करवाए हैं, ये भी मुद्दा रखे हैं।
आप क्या कहिएगा, इतना चक्कर लगाने के बावजूद भी पोर्टल को नहीं खोला गया।
तो इसमें तो हम यही मानेंगे कि ये bseb के नीयत में खोट है, क्योंकि अगर उनका नीयत साफ़ रहता तो उनका मकसद था फॉर्म उन्होंने निकाला ताकि जो भी मैक्सिमम कैंडिडेट है फॉर्म भरें और अपना एग्ज़ाम दें।
हम्म।
लेकिन इतना करने हम लोग पिछले चार दिनों से bseb का चक्कर काट रहे हैं और हम लोग ने एप्लीकेशन भी दिया और उन लोगों ने रिसीविंग दिया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं। और उसके बाद हम लोग थक के न्यायालय का रुख किए हैं। तो हम लोग तो सीधा यही कहेंगे कि इसमें bseb के ही नीयत में खोट है, वो नहीं चाहती है।
हम्म।
हमें तो ऐसा भी लगता है कि वो चाहती है कि चलो इसी बहाने कुछ स्टूडेंट, कुछ हज़ारों की संख्या में स्टूडेंट कम हो जाएंगे, रेस से बाहर हो जाएंगे। और ये चीज़ है, इसलिए हम लोग को
कोई नेता मंत्री भी आप लोगों को नहीं सुना?
आ, पहले हम लोग सोचे कि यहाँ न्यायालय का दरवाज़ा खटखटा लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग आ, जो भी हाँ नेता और मंत्री से हम
नेता और मंत्री पर जाने।
नहीं, नेता मंत्री से मिले भी थे, लेकिन जो है सो कोई सहयोग करने के लिए तैयार नहीं हुए।
लोग संपर्क करेंगे।
शिक्षा मंत्री तो भगा दिया। शिक्षा मंत्री ने कहा कि स्टेट वाला का बड़ा नखड़ा है, इसको भगाओ जल्दी से।
शिक्षा मंत्री क्या बोले? अच्छा, ऐसे ही।
ऐसे ही ऐसा जवाब दिया गया शिक्षा मंत्री द्वारा।
एस टी और शिक्षकों से खुन्नस है क्या शिक्षा मंत्री?
बताइए, शिक्षा मंत्री है ही नहीं। हम तो, तो लगता है कब से कब का सोए, जब से के के त्रिपाठी ने एक्टिव मोड में आए हैं तो शिक्षा मंत्री का हाँ के के पाठक सीठी कुठी सब गुल है, उनका कोई स्टेटमेंट नहीं है यहाँ शिक्षा मंत्री का।
के के पाठक। शिक्षा मंत्री का।
बीपीएससी
क्या डर गए क्या शिक्षा मंत्री के के पाठक से?
पता नहीं, ऐसा तो ऐसा लगता है कि इन पता शिक्षा मंत्री का कोई एक्शन मोड ही नहीं है। अगर बच्चा जाते तो उनका निवारण नहीं करते हैं। ये तो दुर्भाग्य है ऐसे बिहार का शिक्षा मंत्री को। इन पर इन पर भरोसा करना हम लोगों के लिए बिल्कुल ये होगा, कोई खत्म।
हम्म। शिक्षा मंत्री से उम्मीद खत्म।
हम लोग मिले थे, उन्होंने कहा कि ये स्टेट वाला आ गया, इसको भगाओ, ऐसे ही डायरेक्ट बोला।
अच्छा, ऐसे ही।
बताइए ये क्या कहाँ का न्यायालय है। जब हम लोगों ने बीएसई बोर्ड के सचिव से मिलने का प्रयास हम लोग को मिलने नहीं दिया गया। और लगातार हम लोग को तुलक्का फरमान दे के हम लोग का कैरियर के साथ खिलवाड़ किया गया।
चलिए।
दुर्भाग्य है ऐसे।
चलिए, अब आगे इसमें देखने वाली बात ये होगी कि इनकी केस में क्या सुनवाई होती है, क्या इन लोगों को जीत मिल पाती है, क्या पटना हाईकोर्ट से इन लोगों को इंसाफ मिलेगा, ये बात देखने वाली होगी। और जो इनके लॉयर हैं, जो कि साफ तौर पर उन्होंने कहा कि हम लोग जीत कराएंगे, हम लोग जीत हासिल करेंगे और इन अभ्यर्थियों के लिए हम कहीं किसी भी हद तक जा सकते हैं, साफ तौर पे इनके अधिवक्ता का ये कहना था। चलिए, बहरहाल इस खबर में इतना ही। मेरा नाम आदित्य, आप thepanchayat देख रहे थे और इस खबर में क्या अपडेट्स आती है वो भी आपको दिखाएंगे। बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।